तो स्वागत है आप सभी का gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में टेंथ क्लास के उर्दू का Objective क्वेश्चन होने वाला है और ये डे थ्री है, यानी कि तीसरा दिन या फिर आप पार्ट थ्री कह सकते हैं। सिर्फ तीन दिन का ये सीरीज़ चला था। तीन दिन में हम लोग तीन सौ Objective क्वेश्चन का टारगेट लेकर चले थे, यानी कि सिर्फ तीन दिन में पूरा तीन सौ Objective क्वेश्चन हम लोग को ख़त्म करना था, जो कि टोटल तीन सौ Objective क्वेश्चन टेंथ क्लास के उर्दू के बुक से था। मतलब कि जो भी Objective क्वेश्चन हो सकता है वो इन्हीं Objective क्वेश्चन से पूछेगा आप लोगों के एग्जाम में, इससे बाहर पूछने वाला नहीं है। तो दो सौ हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। पहला दिन हम लोग सौ Objective क्वेश्चन किए थे, ठीक है, और दूसरे दिन भी हम लोग सौ Objective क्वेश्चन किए थे। दो सौ तो Objective क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। आज का लास्ट दिन है, यानी कि लास्ट वीडियो, तीसरा दिन, और आज पूरा Objective क्वेश्चन खत्म हो जाएगा, यानी कि टोटल तीन सौ Objective क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। और जिन्होंने भी ये तीन सौ Objective क्वेश्चन का सीरीज़ देखा है, देन आप लोगों का एग्ज़ाम में एक भी क्वेश्चन छूटने नहीं वाला है टेंथ क्लास के उर्दू के Objective क्वेश्चन से, क्योंकि जो भी आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा इन्हीं तीन सौ Objective क्वेश्चन में से पूछेगा, इससे बाहर पूछने वाला नहीं है, ठीक है ना। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और टेंथ क्लास के उर्दू के आज आखिरी वीडियो में टोटल हंड्रेड Objective क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं और टोटल तीन सौ Objective क्वेश्चन को ख़त्म करते हैं। डेली डेली आप लोगों को जब जब लाइव होता है तब तब आप लोगों को पीडीएफ दिया जाता है और पीडीएफ आप दो तरह दो जगह से जुड़ कर ले सकते हैं, एक तो टेलीग्राम से और दूसरा व्हाट्सएप चैनल से। दोनों का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। आप लोग जिस भी माध्यम से पीडीएफ लेना चाहते हैं उस माध्यम से ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, सबसे पहला सवाल तो नहीं, एक सौ एक सवाल आया है, क्योंकि पहले वीडियो में यानी कि डे वन पहले दिन हम लोग हंड्रेड Objective क्वेश्चन किए थे, जो कि आप लोगों का क्वेश्चन पेपर का हंड्रेड Objective क्वेश्चन था। और दूसरे दिन यानी कि डे टू यानी कि पार्ट टू में आप कह सकते हैं, एक से लेकर हम लोग हंड्रेड Objective क्वेश्चन किए, यानी कि एक से लेकर सौ तक किए। और आज डे थ्री है यानी कि तीसरा दिन है, तो एक सौ एक से क्वेश्चन स्टार्ट होगा और दो सौ हम लोग Objective क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। तो टोटल तीन सौ हो जा रहा है ना, सौ ये, सौ ये और सौ ये, टोटल तीन सौ हो जा रहा है, तीन सौ Objective क्वेश्चन कंप्लीट। और इसी वजह से यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन नहीं है, क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है, क्योंकि पहले वाले वीडियो में, इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग ऑलरेडी हंड्रेड Objective क्वेश्चन कर चुके हैं। तो एक सौ एक नंबर सवाल है कि भीमराव अंबेडकर आगरा से चलकर कौन से मजहब को इख्तियार कर लिए। ऑप्शन ए में है बुद्ध, बी में है जैन, सी में है हिंदू और डी में है मुस्लिम। आप लोगों को पता है कि भीमराव अंबेडकर जो है ना आगरा से चलकर कौन से धर्म को अपना अपना लिए थे, कौन से मजहब को इख्तियार कर लिए थे, तो याद रखिएगा वो मजहब था बुद्ध, यानी कि option number A is the correct answer.
अब आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल देखिए और इसका जवाब दीजिए आप लोग। मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग सोच लीजिए कि हाँ इसका आंसर ये होना चाहिए और कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए और फिर आप लोग मिलाइएगा। लास्ट में आप लोग जब जैसे ही वीडियो ख़त्म होगा तो लास्ट में आप लोग बताइएगा कि सौ में से कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग सही कर पाए हैं। देखिए एक सौ दो नंबर सवाल है कि बीए करने के लिए भीमराव ने किस कॉलेज में दाखिला लिया? ऑप्शन ए में है सीडी होम कॉलेज, बी में है लंदन कॉलेज, सी में है एल्फिंस्टन कॉलेज और डी में है पटना कॉलेज। बहुत ही आसान सवाल है। बीए करने के लिए भीमराव अंबेडकर जो है ना वो दाखिला लिए थे, यानी कि एडमिशन लिए थे एल्फिंस्टन कॉलेज, यानी कि option number C is the correct answer. Option number C हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन, एक सौ तीन नंबर सवाल है कि लुत्फुर रहमान की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ चालीस, बी में है उन्नीस सौ इकतालीस, सी में है उन्नीस सौ बयालीस और डी में है उन्नीस सौ तैंतालीस। क्या होगा इसका सही जवाब? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ इकतालीस में लुत्फुर रहमान की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं, एक सौ चार नंबर सवाल है कि लुत्फुर रहमान किस पार्टी के एम एल ए रहे? ऑप्शन ए में है कांग्रेस, बी में है बी जे पी, सी में है राजद और डी में है जे डी यू. बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? एक सौ चार नंबर सवाल जो कि इम्पॉर्टेंट है, स्टार लगा लीजिए इस पर। लुत्फुर रहमान किस पार्टी के एम एल ए रहे थे? बताइए, पूछा हुआ सवाल है और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, राजद। ये राजद पार्टी के एमएलए रहे थे। Option number C is the correct answer. Next question on the screen है कि ड्रामा की तकमील का लाजमी अंसुर क्या है, यानी कि ड्रामा के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो क्या है? ऑप्शन ए में है स्टेज, बी में है प्लॉट, सी में है किरदार और डी में है मकाला। बताइए ड्रामा की तकमील के लिए, ड्रामा दिखाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी अंसुर क्या है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या है? और इसका जो सही जवाब है वो आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। जी हाँ, option number A is the correct answer, stage. बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, आप लोग ज़रा क्वेश्चन पर फोकस कीजिएगा, ठीक है। ड्रामा की तकमील के का लाजमी आंसर है स्टेज, याद रखिएगा भी, ये भी क्वेश्चन जो है ना पूछा हुआ है। एक सौ छः नंबर सवाल कि लुत्फुर रहमान का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? ऑप्शन ए में है रिया, बी में है उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हसर, सी में है अदब की पहचान और डी में है आलमी हिद्दत। बहुत आसान सवाल है और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, लुत्फुर रहमान का जो मजमून हम लोगों के निसाब में शामिल है वो है उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हसर। Option number B is the correct answer. Next question on the screen कि लुत्फुर रहमान के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या है? ऑप्शन ए में है अब्दुल वदूद, बी में है अब्दुल माबूद, सी में है अब्दुल गफूर और डी में है अब्दुल शकूर। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number C, Abdul Ghafoor. Lutfur Rahman के पिताजी का नाम क्या था? Abdul Ghafoor. Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, एक सौ आठ नंबर सवाल कि लुत्फुर रहमान कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन ए में है अलीगढ़, बी में है रायबरेली, सी में है फैज़ाबाद और डी में है बनियारपुर। बताइए लुत्फुर रहमान की पैदाइश हुई थी बनियारपुर में, यानी कि option number D is the correct answer. Option number D हो गया बिल्कुल सही जवाब। 109 नंबर सवाल कि लुत्फुर रहमान का आबाई वतन कहाँ है? लुत्फुर रहमान का आबाई वतन ऑप्शन ए में है दरभंगा, बी में है रायबरेली, सी में है फैज़ाबाद और डी में है बुनियारपुर। बताइए, बहुत आसान सवाल है ये। हर एक चीज़ में आप लोगों को चैप्टर पढ़ाई हूँ तो बता चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने चैप्टर नहीं पढ़ा है तो ज़रूर पढ़ें। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, प्लेलिस्ट के लिंक पर अगर आप लोग क्लिक करेंगे तो हर एक वीडियो हर एक चैप्टर का आप लोगों को मिल जाएगा। हर एक चैप्टर को पढ़ लीजिए और मैं विश्वास दिलाती हूँ, गारंटी देती हूँ कि अगर मेरे द्वारा पढ़ाए गए चैप्टर को अगर आप लोगों ने पढ़ लिया है देन आप लोग हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल बिल्कुल सही सही बताएंगे, ठीक है, यानी कि बिल्कुल सही सही आप लोग बताएंगे। तो इसका जो सही जवाब आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा और आप लोगों को लग रहा है, मुझे पता है इसका सही जवाब आप लोगों को लग रहा होगा 109 का ऑप्शन नंबर ए। जी हाँ, बिल्कुल सही सोचे हैं आप लोग, आप लोगों को बिल्कुल सही लगा है। Darbhanga is the correct answer. Lutfur Rahman का बाई वतन क्या था? तो दरभंगा था। 110 नंबर सवाल है कि आर्यभट्ट की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है बिहार, बी में है झारखंड, सी में है उड़ीसा, ठीक है, और डी में है आसाम। आर्यभट्ट की पैदाइश हुई थी बिहार में, यानी कि option number A is the correct answer. सोचिए हम लोग का बिहार कितना फेमस है, कितना मशहूर है। आर्यभट्ट जैसे लोग की पैदाइश, जैसे साइंटिस्ट की पैदाइश बिहार में हुई थी, ठीक है ना। तो Bihar option number A is the correct answer. Next question, Aryabhata ने अपना तजर्बागाह कहाँ कायम किया? ऑप्शन ए में है गया, बी में है तरेगना, सी में है पटना सिटी पटना और डी में है खगोल। आर्यभट्ट ने अपना तजर्बागाह यानी कि अपना रिसर्च सेंटर कहाँ खोले थे, कहाँ कायम किए थे, कहाँ स्थापित किए थे? आप लोगों को पता है ना, दिख जा रहा है, डायरेक्ट आंसर दिख रहा है। जी हाँ, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number B Taregna. Already मैं आप लोगों को इम्पॉर्टेंट समझते हुए ये पॉइंट पढ़ाई थी, ये चैप्टर को बहुत ही बेहतरीन ढंग से आप लोगों को पढ़ाई थी। अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा है तो बिल्कुल सही आंसर है आप लोगों का तरेगना, ऑप्शन नंबर बी। 112 नंबर सवाल कि हिंदुस्तान में गुप्त दौर को कैसा दौर कहा जाता है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा दे रही हूँ, पूछा हुआ सवाल। हिंदुस्तान में गुप्त दौर को कैसा दौर कहा जाता है? ऑप्शन ए में है जमहूरी दौर, बी में है तरक्की पसंद दौर, सी में है सुनहरा दौर। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, सुनहरा दौर। गुप्त दौर को कैसा दौर कहा जाता है? तो सुनहरा दौर, option number C will be the correct answer. 113 number सवाल कि आर्यभट्ट का ताल्लुक किस दौर से था? ऑप्शन ए में गुप्त अहद, तो क्या गुप्त अहद से था? जी हाँ, बिल्कुल गुप्त अहद से ही था, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब, गुप्त अहद। 113 का ऑप्शन नंबर ए, आर्यभट्ट का संबंध गुप्त अहद से था, यानी कि गुप्त काल से, गुप्त दौर से था। 114 नंबर सवाल कि लुत्फुर रहमान के वालिदा यानी कि माँ का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है ज़बीदा बेगम, बी में है सलीमा बीबी, सी में है रुखसार बेगम और डी में है बीबी आमीना। बहुत आसान सवाल है, लुत्फुर रहमान की वालिदा यानी कि माँ का नाम बताना है।
और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number D, Bibi Amna. Bibi Amna नाम था इनके वालिदा यानी कि माँ का। आगे बढ़ते हैं 115 नंबर सवाल कि दर्ज ज़ैल में कौन लुत्फ़ुर रहमान की लिखी हुई शायरी का मजमुआ नहीं है, यानी कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें लुत्फ़ुर रहमान की लिखी हुई शेर व शायरी का किताब नहीं है। ऑप्शन ए में है ताज़गी बर्गनवा, बी में है बोसैनम, सी में है सनम आशना और डी में है नक़द व निगाह। और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इसका भी ऑप्शन नंबर डी ही होगा, नक़द व निगाह। ये जो है ना दर्ज ज़ैल में यानी कि इन चारों ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी जो है नक़द नक़द व निगाह, ये लुत्फ़ुर रहमान का शेर व शायरी का मजमुआ नहीं है, यानी कि शेर व शायरी का किताब नहीं है। तो option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं 116 नंबर सवाल कि लुत्फ़ुर रहमान के मजमून निगारी के अलावा और क्या मखसूस मौज़ूआत रहे, यानी कि मजमून निगारी के अलावा इन्होंने कौन कौन से सिन्फ में तमा आज़माई की है, ठीक है ना, किस वजह से ये मशहूर हुए और भी। तो लुत्फ़ुर रहमान जो है ना वो मजमून निगारी के अलावा उनके और क्या मखसूस मौज़ूआत रहे थे। ऑप्शन ए में है तनकीद, बी में है शायरी, सी में अफसाना निगारी और डी में है सभी। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ही होगा, सभी। यानी कि मजमून निगारी के अलावा लुत्फ़ुर रहमान जो है ना वो तनकीद का भी काम, तनकीद भी लिखे थे, शेर और शायरी भी लिखे थे और अफसाना निगारी यानी कि कहानी भी लिखा करते थे। तो ऑप्शन नंबर डी सभी इज़ द करेक्ट आंसर. 117 नंबर सवाल कि लुत्फ़ुर रहमान अपनी तदरीसी खिदमात का आगाज़ किस यूनिवर्सिटी से किए? ऑप्शन ए में है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, बी में है भागलपुर यूनिवर्सिटी, सी में है लाहौर यूनिवर्सिटी और डी में है पटना यूनिवर्सिटी। बहुत ही आसान सवाल है। अपनी टीचिंग सर्विस का की शुरुआत जो है ना लुत्फ़ुर रहमान किस यूनिवर्सिटी से किए थे? और इसका सही जवाब है option number B, Bhagalpur university. याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार पूछा गया है। भागलपुर यूनिवर्सिटी से लुत्फ़ुर रहमान जो है ना तदरीसी खिदमात का आगाज़ किए थे, शुरुआत किए थे। 118 नंबर सवाल कि आर्यभट्ट ने किस साइंसदां की रहनुमाई की थी? ऑप्शन ए में है गैलीलियो, बी में है पैथागोरस, सी में है टॉमस एडिसन और डी में है अबुल कलाम। तो इसका सही जवाब आप लोगों को दिख ही रहा है। मैं आप लोगों को ऑलरेडी चैप्टर पढ़ाई थी, इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी कि याद रखिएगा पाइथागोरस जो है ना, पाइथागोरस जैसे साइंटिस्ट की रहनुमाई किए थे आर्यभट्ट, यानी कि 118 का option number B is the correct answer. राय मशवरे दिया करते थे पाइथागोरस को आर्यभट्ट। 119 नंबर सवाल कि आर्यभट्ट की पैदाइश कब हुई, आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है पाँच सौ चौहत्तर ईस्वी, बी में है पाँच सौ चौंसठ ईस्वी, सी में है चार सौ छिहत्तर ईस्वी और डी में है सात सौ अठहत्तर ईस्वी। और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी चार सौ छिहत्तर ईस्वी। आगे बढ़ते हैं फटाफट। 120 नंबर सवाल कि निज़ाम आशारिया की तलाश किसने किया?
यानी कि दस, दशमलव जो डेसिमल है ना, उसकी खोज किसने की? ऑप्शन ए में है भीमराव अंबेडकर, बी में है आर्यभट्ट। जी हाँ, आर्यभट्ट ही हो जाएगा, यानी कि option number B is the correct answer. इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, डायरेक्ट दिख जा रहा है आंसर आर्यभट्ट। एक सौ इक्कीस नंबर सवाल कि किसी सैयारा या सितारा पर जज़वी या मुकम्मल तौर पर पर्दा पड़ जाने को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है ज़माना, बी में है घूमना, सी में है ग्रहण और डी में है इल्म नजूम। बहुत आसान सवाल। किसी सैयारा या फिर सितारा पर जज़वी या मुकम्मल यानी कि आधा या फिर पूरा जज़वी या मुकम्मल तौर पर पर्दा पड़ जाने को यानी कि परछाई पड़ जाने को या फिर ढक जाने को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं ग्रहण, यानी कि option number C is the correct answer. जब किसी एक ग्रह या फिर एक तारा का परछाई किसी दूसरे ग्रह पर पड़ने लगती है तो उसी को क्या कहते हैं कि ग्रहण लग गया है। तो ये आप लोग को मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा है तो आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही सही दे पाएंगे। तो अगर आप लोगों ने चैप्टर नहीं पढ़ा है तो ज़रूर पढ़े, इसमें आप ही का फ़ायदा है। एक सौ बाईस नंबर सवाल है कि इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण कब लगा? इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण कब लगा था? ऑप्शन ए में है जून 2008, बी में है जुलाई 2009, सी में है अगस्त 2011 और डी में है सितंबर 2003। सही जवाब क्या होगा? 122 नंबर सवाल है। 122 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जुलाई 2009 में लगा था इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण। Option number B will be the correct answer. 123 number सवाल कि नासा के एक साइंसदां जो 2009 में अपने 2009 में पेश आने वाले सूरज ग्रहण पर 20 सालों तक तहकीकी काम करते रहे, उनका नाम क्या था? नासा के एक साइंटिस्ट थे जो 2009 में लगने वाले सूरज ग्रहण पर 20 सालों से वो रिसर्च कर रहे थे, तो उनका नाम क्या था? उस साइंटिस्ट का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है आर्यभट्ट, बी में है पीजे अब्दुल कलाम आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद, सी में अल्लामा इकबाल और डी में है जे एंडरसन। तो उन साइंटिस्ट का जो नाम था वो नाम था, जी हाँ, जे एंडरसन, यानी कि option number D is the correct answer. 124 number सवाल कि कि जे एंडरसन ने 2008 में कितने सफ़ात पर तफसीली रिपोर्ट पेश की? जे एंडरसन जो थे 2008 में ही कितने पेज पर वो एक तफसील से रिपोर्ट पेश किए थे? बताइए कितने पेज पर? पेज का नाम आप लोगों को बताना है, कितने सफ़ात थे उसमें। ऑप्शन ए में है पचास, बी में है सौ, सी में है दो सौ और डी में है तीन सौ। कितने पेज के यानी कि कितने, कितने सफ़ात पर, कितने पेज पर वो एक तफसीली रिपोर्ट पेश किए थे, यानी कि उस रिपोर्ट में कितने पेज थे, कितने सफ़ात थे। तो इसका जो सही जवाब होगा ना वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दो सौ। दो सौ सफ़ात पर एक तफसीली रिपोर्ट पेश किए थे। Option number C is the correct answer. एक सौ पच्चीस नंबर सवाल कि जे एंडरसन के रिपोर्ट के मुताबिक 2009 के सूरज ग्रहण के मुशाहिदा के लिए मुनासिब तरीन मुकाम क्या था?
यानी कि जे एंडरसन का जो रिपोर्ट था उस रिपोर्ट के मुताबिक 2009 में लगने वाले सूरज ग्रहण को देखने के लिए सबसे मुनासिब तरीन, सबसे अच्छा जगह कौन सा था? ऑप्शन ए में है तरेगना, बी में है लाहौर, सी में है पटना, डी में अमीनाबाद। डायरेक्ट आंसर दिख जा रहा है, option number A is the correct answer. 125 का ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। 126 नंबर सवाल है कि तरेगना के मानी क्या है? तरेगना का मतलब क्या होता है? ऑप्शन ए में है तारे गिनना। जी हाँ, तरेगना का मतलब होता है तारे गिनना, यानी कि 126 का भी ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा, तारे गिनना। 127 नंबर सवाल कि 2009 ईस्वी का सूरज ग्रहण कितने बजे पेश आने वाला था? यानी कि 2009 ईस्वी में जो सूरज ग्रहण लगने वाला था वो कितने बजे लगने वाला था? ऑप्शन ए में है सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट, बी में है सुबह छः बजकर इक्कीस मिनट, सी में है शाम चार बजकर उनचास मिनट और डी में है शाम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट। और इसका सही जवाब होगा, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए, सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट पर वो सूरज ग्रहण लगने वाला था, जो कि उन्नीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण था। 128 नंबर सवाल है कि तरेगना पटना से दक्कन जानिब कितने किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है? पटना से दक्कन यानी कि दक्षिण की तरफ कितने किलोमीटर की दूरी पर है तरेगना? ऑप्शन ए में है 10, बी में है 20, सी में है 30 और डी में है 40। और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, जी हाँ, 30 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है तरेगना। आगे बढ़ते हैं उनतीस, एक सौ उनतीस नंबर सवाल कि जब चांद का साया सूरज पर पड़ता है तो कौन सा सूरज, कौन सा ग्रहण लगता है? जब चांद का साया सूरज पर पड़ता है यानी कि चांद की परछाई सूरज पर पड़ती है तो कौन सा सूरज, कौन सा ग्रहण लगता है, कौन सा ग्रहण लगता है? ऑप्शन ए में है चांद ग्रहण, बी में सूरज ग्रहण, सी में जजवी चांद ग्रहण और डी में मुकम्मल चांद ग्रहण। और इसका सही जवाब आप लोगों को तो दिख ही रहा होगा, जी हाँ, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सूरज ग्रहण। जब चांद की परछाई सूरज पर पड़ती है तो उसको कहते हैं कि सूरज ग्रहण लग गया, यानी कि सूरज ढका हुआ दिखाई दे रहा है। Option number B is the correct answer. Next question on the screen की एक सौ तीस नंबर सवाल है कि तोबतल नसूह किसका नाविल है? ऑप्शन ए में है हादी रुसवा, बी में है प्रेमचंद, सी में है नज़ीर अहमद और डी में है अब्दुल हलीम। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर, एक मिनट रुक जाए, जी हाँ, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, नज़ीर अहमद की नाविल है Taubatul Nasuh. Option number C is the correct answer. एक सौ इकतीस नंबर सवाल कि नज़ीर अहमद के पहले नाविल का नाम क्या है? ऑप्शन ए में है तौबतुल नसूह, बी में है इब्नुल वक्त, सी में है रुआए सादिका और डी में है मिरातुल उरूस। और इसका सही जवाब होगा, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग के एग्जाम में पूछा भी गया है। नज़ीर अहमद के पहले नाविल का नाम है मिरातुल उरूस, याद रखना है। Option number D is the correct answer.
एक सौ बत्तीस नंबर सवाल कि नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है अट्ठारह सौ पैंतीस, बी में है अठारह सौ छत्तीस, सी में है अठारह सौ सैंतीस और डी में है अठारह सौ अड़तीस। सही जवाब इसका भी हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, अठारह सौ छत्तीस में नज़ीर अहमद की पैदाइश हुई थी। Option number B is the correct answer. एक सौ तैंतीस नंबर सवाल कि नज़ीर अहमद ने किसकी तालीम और तरबियत के लिए नावल लिखे? नज़ीर अहमद जो है ना अपनी बेटियों के लिए, अपनी बेटी की तालीम और तरबियत के लिए नावल लिखे थे। तो एक सौ तैंतीस का सबसे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, बेटियों के लिए। देखिए यहाँ पर बेटो लिखा गया है तो गलती से इसी को आप लोग बेटियों मत पढ़ लीजिएगा, बेटो ये यहाँ पर है और यहाँ पर है बेटियों, तो ये अपने बेटियों के लिए लिखे थे। तो option number C is the correct answer, C में है बेटियों के लिए। एक सौ चौंतीस नंबर सवाल कि नज़ीर अहमद का इंतकाल कब हुआ? ए में है उन्नीस सौ दस, बी में है उन्नीस सौ ग्यारह, सी में है उन्नीस सौ बारह और डी में है उन्नीस सौ तेरह। सही जवाब होगा एक सौ चौंतीस का ऑप्शन नंबर ए। जी हाँ, उन्नीस सौ दस में नज़ीर अहमद का इंतकाल हो गया था। एक सौ पैंतीस नंबर सवाल कि नज़ीर अहमद की पैदाइश यूपी के किस ज़िले में हुई, किस डिस्ट्रिक्ट में हुई? ऑप्शन ए में है मेरठ, बी में है मुरादाबाद, बी में है कानपुर और डी में है बिजनौर। देखिए इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ही हो जाएगा, बिजनौर। यूपी के बिजनौर में हुई थी। Option number D is the correct answer. एक सौ ये क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। एक सौ छत्तीस नंबर सवाल की फहमीदा नसूह की कौन थी? ऑप्शन ए में है बहन, बी में है बेटी, सी में है बीवी और डी में है दोस्त। तो फहमीदा जो थी वह नसूह की, याद रखिएगा, वो बीवी थी। Option number C is the correct answer. लेकिन अगर क्वेश्चन पूछ दे कि हमीदा नसूह की कौन थी, तो हमीदा जो है जो थी वो नसूह की बेटी थी। फहमीदा नसूह की बीवी और हमीदा नसूह की बेटी। एक सौ सैंतीस नंबर देखिए पूछ भी दिया है, हमीदा नसूह की कौन थी, तो याद रखिएगा बेटी। Option number B is the correct answer. एक सौ सैंतीस का option number B will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं। एक सौ अड़तीस नंबर सवाल कि नज़ीर अहमद कितने साल के थे कि उनके वालिद यानी कि पिताजी का इंतकाल हो गया? ऑप्शन ए में है सात साल, बी में है नौ साल, सी में है ग्यारह साल और डी में है तेरह साल। तो नज़ीर अहमद जो थे ना वो तेरह साल के थे, तो उनके वालिद यानी कि पिताजी का इंतकाल हो गया था। ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। एक सौ उनतालीस नंबर सवाल कि डिप्टी नज़ीर अहमद के वालिद यानी कि पिताजी का क्या नाम था? तो पिताजी का नाम था, देखिए ऑप्शन ए में है सादत अली, बी में है महमूद अली, सी में है अब्दुल गफूर और डी में है अब्दुल हलीम। सही जवाब होगा option number A Saadat Ali. Saadat Ali नाम था उनके पिताजी का। एक सौ चालीस नंबर सवाल, अरबी और फ़ारसी की तालीम नज़ीर अहमद को किससे हासिल हुई? ऑप्शन ए में है सादत अली, तो जी हाँ सादत अली हो जाएगा, ये अपने पिताजी से ही अरबी और फ़ारसी की तालीम हासिल किए। Option number A will be the correct answer. एक सौ इकतालीस नंबर सवाल कि टेम्पल साहब में नज़ीर अहमद को कितने रुपए माहवार मिलता था? टेम्पल साहब में नज़ीर अहमद को कितने रुपए माहवार मिलता था, कितना रुपया मंथली मिलता था? ऑप्शन ए में है तीस, बी में है चालीस, सी में है पचास और डी में है साठ। इसका सही जवाब हो जाएगा एक सौ इकतालीस का ऑप्शन नंबर बी, चालीस रुपये इनको माहवार मिलता था। B is the correct answer. एक सौ बयालीस नंबर सवाल है कि नज़ीर अहमद कहाँ के डिप्टी इंस्पेक्टर थे? ऑप्शन ए में है कानपुर, बी में है रामपुर, सी में है बेगूसराय और डी में है मुजफ्फरपुर। तो नज़ीर अहमद जो थे वो कानपुर के डिप्टी इंस्पेक्टर थे। तो option number A is the correct answer और इसी वजह से इनके नाम के आगे डिप्टी लगता है, डिप्टी नज़ीर अहमद। एक सौ तैंतालीस नंबर सवाल कि उर्दू के पहले नाविल निगार कौन है? उर्दू के पहले नाविल निगार, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया है। और उर्दू के पहले नाविल निगार का नाम है डिप्टी नज़ीर अहमद, यानी कि option number D is the correct answer. याद रखिएगा, उर्दू के पहले नाविल निगार कौन है? नज़ीर अहमद। और इनका पहला नाविल कौन सा है? तो मीरातुल उरूस। एक सौ चौवालीस नंबर सवाल कि मीरातुल उरूस की इशाअत यानी कि मीरातुल उरूस को कब प्रकाशित किया गया? ऑप्शन ए में अठारह सौ बहत्तर, बी में अठारह सौ पचासी, सी में अठारह सौ अट्ठासी और डी में अठारह सौ उनहत्तर। तो मीरातुल मीरातुल उरूस को प्रकाशित किया गया था अठारह सौ उनहत्तर, यानी कि option number D is the correct answer. एक सौ पैंतालीस नंबर सवाल है कि अकबरी और असगरी किस नाविल के किरदार है? ऑप्शन ए में है मीरातुल उरूस, बी में है निबातुल नाश, सी में है रुआए सादका और डी में है तोबतुल नसू। तो इसका सही जवाब एक सौ पैंतालीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मीरातुल उरूस। अकबरी और असगरी जो है ना मीरातुल उरूस के नाविल, मीरातुल उरूस के किरदार हैं। एक सौ छियालीस नंबर सवाल है कि तोबतुल नसू की इशाअत कब हुई, यानी कि इसको कब प्रकाशित किया गया था? तो इसको प्रकाशित किया गया था अठारह सौ सतहत्तर, यानी कि option number D is the correct answer. एक सौ सैंतालीस नंबर सवाल कि नज़ीर अहमद के आखिरी नाविल का नाम क्या है? ऑप्शन ए में है मीरातुल उरूस, ये तो इनका पहला नाविल है तो ऑप्शन ए तो होगा नहीं। बी में है नबातुल नास, सी में है रुआए सादका और डी में है तोबतुल नसू। इसका सही जवाब क्या होगा ज़रा आप लोग बताएं। एक सौ सैंतालीस नंबर सवाल है और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रुआए सादका। Option number C will be the correct answer. ये इनका आखिरी नाविल था। 148 नंबर क्वेश्चन है कि रुआए सादका कब शाये हुआ, यानी कि ये किताब कब प्रकाशित किया, ये नाविल कब प्रकाशित किया गया था? ऑप्शन ए में अठारह सौ चौरासी, बी में अठारह सौ उनहत्तर, सी में उन्नीस सौ दस और डी में अठारह सौ सतहत्तर। और इसका सही जवाब जो होगा, एक मिनट रुक जाएं, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ चौरासी। Option number A is the correct answer. अठारह सौ चौरासी में इसको शाये किया गया था, प्रकाशित किया गया था। एक सौ उनचास नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में से कौन नज़ीर अहमद का नाविल नहीं है? नज़ीर अहमद का नाविल नहीं है पूछा गया है। ऑप्शन ए में है फ़साना मुब्तला, बी में है मीरातुल उरूस, सी में है जादू एतदाल और डी में है इब्नुल वक्त। और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी जादू एतदाल। ये जो है जादू एतदाल, ये नज़ीर अहमद का नावल नहीं है। तो option number C will be the correct answer. एक सौ पचास नंबर सवाल है कि कितने साल की उम्र में नज़ीर अहमद का इंतकाल हो गया? कितने साल की उम्र में, यानी कि ये पूरी ज़िंदगी में कितने साल जिए थे, इनकी पूरी ज़िंदगी कितने साल की थी? तो इनकी पूरी जो ज़िंदगी थी वो चौहत्तर साल की थी, यानी कि चौहत्तर साल में इनका इंतकाल हो गया था। Option number D is the correct answer. एक सौ इक्यावन नंबर सवाल है कि गालिब की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है सत्रह सौ छियानवे, बी में है सत्रह सौ संतानवे, सी में है सत्रह सौ अंठानवे और डी में है सत्रह सौ सत्रह सौ निन्यानवे। और इसका सही जवाब डायरेक्ट दिख रहा है, जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ संतानवे में गालिब की पैदाइश हुई थी। एक सौ बावन नंबर सवाल है कि मिर्ज़ा गालिब किस शहर में पैदा हुए? तो इनकी पैदाइश आगरा में हुई थी, यानी कि option number C will be the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। एक सौ तिरपन नंबर सवाल कि मिर्ज़ा गालिब के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? ऑप्शन ए में नसरुल्लाह बेग, बी में अब्दुल्लाह बेग, सी में ज़ियाउल्लाह बेग और डी में हशमतुल्लाह बेग। बताइए, मिर्ज़ा गालिब के वालिद यानी कि पिताजी का नाम था अब्दुल्लाह बेग, यानी कि option number B will be the correct answer. एक सौ चौवन नंबर सवाल कि ख़ुतूत गालिब के एक मजमुआ का नाम बताइए, यानी कि गालिब के ख़ुतूत ख़त के किताब का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है मकातिब सर सैयद, बी में है मकातिब मेहदी, सी में है ऊद हिंदी और डी में है गुबार खातिर। याद रखिएगा गालिब के ख़ुतूत के दो मजमुए हैं, पहला का नाम है उर्दू मुअल्ला और दूसरा का नाम है ऊद हिंदी। तो देखिए, या तो ऑप्शन में उर्दू मुअल्ला दिया रहेगा या फिर ऊद हिंदी दिया रहेगा। यहाँ पर ऊद हिंदी दिया है ऑप्शन नंबर सी में, यानी कि option number C will be the correct answer. सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि इसमें ऊद हिंदी दिया है। अगर ऊद हिंदी नहीं दिया रहता तो उर्दू मुअल्ला ज़रूर दिया रहता। एक सौ पचपन नंबर सवाल क्या पूछा जा रहा है कि शामिल निसाब ख़त में गालिब ने किसको मुखातिब किया है, यानी कि जो आप लोग के बुक में ख़त पढ़ना है गालिब की, वो गालिब ख़त, उस ख़त को गालिब ने किसके नाम लिखा है? ऑप्शन ए में है करामत हुसैन हमदानी, बी में है अल्ताफ़ हुसैन हाली, सी में है मुस्तफ़ा ख़ान शिफ्ता और डी में है सलामत हुसैन दरानी। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, करामत हुसैन हमदानी के नाम ये ख़त लिखे रहते हैं। एक सौ छप्पन नंबर सवाल है कि मैंने वह अंदाज़ तहरीर ईजाद किया है कि मरासला को मुकालमा बना दिया है, यह कौल किसका है? ये बहुत ही फेमस कौल है और ये नाम, ये कौल याद रखिएगा, ये कौल किसका है? तो ये कौल है, जी हाँ, गालिब का, मिर्ज़ा गालिब का। इन्हीं का कौल है कि मैंने ऐसा अंदाज़ तहरीर ईजाद किया है कि मरासला को भी मुकालमा बना दिया है। एक सौ संतावन नंबर सवाल है कि गालिब का इंतकाल कब हुआ? गालिब का इंतकाल हो गया था, जी हाँ, eighteen sixty nine. Option number D will be the correct answer.
एक सौ अंठावन नंबर सवाल है कि गालिब का मज़ार कहाँ है। लीजिए, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है आप लोगों के एग्ज़ाम में, और बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। गालिब का मज़ार कहाँ है? ऑप्शन ए में है आगरा, बी में है लखनऊ, सी में है दिल्ली और डी में है लाहौर। और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ, दिल्ली में गालिब का मज़ार है। Option number C is the correct answer. एक सौ उनसठ नंबर सवाल है कि गालिब ने टोटल कितने खतूत लिखे, यानी कि कितने ख़त लिखे थे गालिब। मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ाई हूँ तो बताई हूँ ऑलरेडी। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तकरीबन नौ सौ इन्होंने खतूत लिखे थे। मिर्ज़ा गालिब ने टोटल कितने खतूत लिखे? तो तकरीबन नौ सौ। आगे बढ़ते हैं। एक सौ साठ नंबर सवाल कि गालिब के खतूत के किसी एक मजमुआ का नाम बताइए। किसी एक खतूत का मजमुआ यानी कि ख़त की किताब का नाम बता देना है। अब देखिए, या तो उर्दू में मुअल्ला दिया रहेगा, नहीं तो ऊद हिंदी दिया रहेगा। कहीं ऑप्शन में आप लोगों को ऊद हिंदी दिखने देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि उर्दू मुअल्ला ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, तो option number B will be the correct answer. एक सौ इकसठ नंबर सवाल कि मिर्ज़ा गालिब का पहले पहल तखल्लुस क्या था, यानी कि स्टार्टिंग में मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस क्या था, वो कौन सा तखल्लुस इस्तेमाल करते थे। तो स्टार्टिंग में उनका जो तखल्लुस था, यानी कि शेर व शायरी के नाम, शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते थे वो था असद। फिर बाद में उन्होंने चेंज कर दिया और गालिब लगाना स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पर पहले पहल पूछा गया है, तो पहले तो वो असद तखल्लुस तखल्लुस रखते थे, तो इसका सही जवाब असद हो जाएगा। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछता कि मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस क्या है, तब आप लोग गालिब लगाते। देखिए अगला क्वेश्चन पूछ भी दिया गया है कि मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस क्या है, तो अब यहाँ पर आप लोग लगाएंगे ऑप्शन नंबर सी गालिब। ठीक है। एक सौ तिरसठ नंबर सवाल है कि गालिब की शादी किससे हुई? ऑप्शन ए में है रज़िया सुल्ताना, बी में है अजीज़ुन्निसा बेगम, सी में है इज़्ज़तुन्निसा बेगम और डी में है उमराव बेगम। तो गालिब की शादी हुई थी, याद रखिएगा, किससे? उमराव बेगम से, यानी कि option number D will be the correct answer, Umrao Begum. एक सौ चौंसठ नंबर सवाल कि मिर्ज़ा गालिब की वालिदा यानी कि माँ का नाम क्या था? ये अब बहुत ही आसान सवाल है, एकदम हलवा क्वेश्चन, आंख बंद करके भी आप लोग आंसर बता सकेंगे। मैं ऑप्शन सिर्फ बोलूँगी तो सुनकर। मिर्ज़ा गालिब की वालिदा का क्या नाम था? ऑप्शन ए में है रज़िया सुल्ताना, बी में अजीज़ुन्निसा बेगम, सी में इज़्ज़तुन्निसा बेगम और डी में है उमराव बेगम। सही जवाब तो आप लोग सोच ही लिए होंगे। जी हाँ, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी इज़्ज़तुन्निसा बेगम, इनके माँ का नाम था। एक सौ पैंसठ नंबर सवाल कि गालिब के चचा का नाम क्या था? तो वो था Nasrullah Beg. Option number A will be the correct answer. ये तो डायरेक्ट दिख जाना चाहिए आप लोगों को। चचा नसरुल्लाह बेग जो है ना, वही बचपन में गालिब की परवरिश किए थे, क्योंकि पाँच साल की उम्र में गालिब के पिता की मौत हो गई। एक सौ छियासठ नंबर सवाल है कि कितने साल की उम्र में मिर्ज़ा गालिब की शादी हो गई? ऑप्शन ए में है तेरह, बी में है चौदह, सी में है पंद्रह और डी में है सोलह। तो मिर्ज़ा गालिब की शादी हो गई थी, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है तेरह साल की उम्र में, यानी कि इसका भी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। एक सौ सड़सठ नंबर सवाल कि शहबाज की पैदाइश किस सूबे में हुई? ऑप्शन ए में है बंगाल, बी में है बिहार, सी में है कश्मीर और डी में है यूपी। शहबाज की पैदाइश किस सूबे में हुई? और इसका सही जवाब हो जाएगा एक सौ सड़सठ का ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, बिहार में। शहबाज की भी पैदाइश बिहार में हुई थी। Option number B will be the correct answer. 168 number सवाल कि शहबाज की पैदाइश किस साल हुई थी? तो वो हुई थी 1860। इसका भी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसका option number A will be the correct answer. एक सौ उनहत्तर नंबर सवाल है कि तफरीहुल कुलूब के मुसन्निफ़ का नाम क्या है, यानी कि तफरीहुल कुलूब किसने लिखा है? ऑप्शन ए में है कलीमुद्दीन अहमद, बी में है गालिब, सी में है शहबाज और डी में है शिबली नुमानी। हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखते चलिएगा और उसका आंसर सही सही याद करते चलिएगा। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी शहबाज। तफरीहुल कुलूब के मुसन्निफ़ कौन है? शहबाज है। एक सौ सत्तर नंबर सवाल कि निसाब में शामिल ख़त में शहबाज ने अपनी बेटी को अपनी बेटी को मुखातिब किया है, उस बेटी का नाम क्या है? तो बेटी का नाम रहता है क्या? बेटी का नाम रहता है सुगरा। अपनी बेटी सुगरा के नाम चैप्टर का टाइटल ही है, यानी कि option number D will be the correct answer. एक सौ इकहत्तर नंबर सवाल है कि मेहदी अफादी यूपी के किस शहर में पैदा हुए? ऑप्शन ए में है लखनऊ, बी में है गोरखपुर, सी में है अलीगढ़ और डी में है इलाहाबाद। और इसका सही जवाब होगा एक सौ इकहत्तर का ऑप्शन नंबर बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। मैं भी देख रही हूँ आप लोगों का आंसर। एक सौ इकहत्तर का जो सही आंसर होगा ना वो होगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, option number B will be the correct answer. Option number B हो गया बिल्कुल सही जवाब। गोरखपुर में मेहदी अफादी की पैदाइश हुई थी, यूपी के गोरखपुर में। एक सौ बहत्तर नंबर सवाल है कि मेहदी अफादी का असल नाम क्या है, रियल नेम। ये भी बहुत आसान सवाल है। मेहदी अफादी का रियल नेम है Mehdi Hasan. Direct option A में ही दिख जा रहा है मेहदी हसन। एक सौ तिहत्तर नंबर सवाल ऑन द स्क्रीन है कि मेहदी अफादी ने कितनी शादियाँ की थी? तो मेहदी अफादी, देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा गया है। अगर आप लोग को विश्वास नहीं हो रहा है तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आप लोग को ऑलरेडी करा ही चुकी हूँ, उसमें देख लीजिए। डायरेक्ट पूछा गया था ये क्वेश्चन कि मेहदी अफादी की मेहदी अफादी ने कितनी शादियाँ की, तो उन्होंने तीन शादियाँ की थी। तो एक सौ तिहत्तर का option number C will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, एक सौ चौहत्तर नंबर सवाल कि मेहदी अफादी ने ज़ेर निसाब ख़त में किसको मुखातिब किया है, यानी कि किसके लिए मेहदी अफादी ख़त लिखे हैं जो हम लोगों को ख़त पढ़ना है। ऑप्शन ए में शिबली नुमानी, बी में है मोहम्मद मकबूल अहमद समदानी, सी में है मंजूर अहमद नुमानी और डी में है अब्दुल गफ़ूर हमदानी। और इसका जो सही जवाब होगा एक सौ चौहत्तर का वो होगा option number B Maqbool Ahmad Samdani के नाम जो है ना मेहदी अफादी ये ख़त लिखे रहते हैं, यानी कि मकबूल अहमद समदानी को ये मुखातिब किया अपने ख़त में। एक सौ पचहत्तर नंबर सवाल है कि मेहदी अफादी को उर्दू के अलावा और किस ज़ुबान में महारत हासिल थी? तो मेहदी जो है ना, मेहदी अफादी वो उर्दू के अलावा, याद रखिएगा, उर्दू के अलावा वो अंग्रेज़ी भी जानते थे, यानी कि अंग्रेज़ी यानी कि इंग्लिश में भी इनको महारत हासिल थी। तो option number A will be the correct answer. एक सौ सोलह नंबर सवाल कि बेदी से इंटरव्यू किसने लिया? ऑप्शन ए में इस्मत चुगताई, बी में अहमद फराज, सी में है रशीद रशीदा बेगम और डी में है मोहसिन लाहौरी। तो बेदी से जो इंटरव्यू लेती हैं उनका नाम रहता है इस्मत चुगताई। दो लोग लेते हैं, एक तो फैयाज़ रिफ़त साहब लेते हैं और दूसरी रहती हैं इस्मत चुगताई। तो यहाँ पर ऑप्शन में इस्मत चुगताई दिया है तो ऑप्शन नंबर ए टिक कर दीजिए। लेकिन अगर ऑप्शन में अहमद सॉरी फैयाज़ रिफ़त रहता ना तो फैयाज़ रिफ़त आप लोग टिक कर देते। एक सौ सतहत्तर नंबर सवाल है कि बेदी के पहले अफसाने का नाम क्या है? ऑप्शन ए में है कफन, बी में है महारानी का तोहफ़ा, सी में है जामुन का पेड़ और डी में है बेगम का तोहफ़ा। तो याद रखिएगा राजेंद्र सिंह बेदी का पहला अफसाना यानी कि पहले कहानी का नाम था महारानी का तोहफ़ा, यानी कि option number B will be the correct answer, महारानी का तोहफ़ा इज़ द करेक्ट आंसर. एक सौ अठहत्तर नंबर सवाल है कि बेदी की पैदाइश किस शहर में हुई? राजेंद्र सिंह बेदी की पैदाइश हुई थी लाहौर में। Option number A will be the correct answer. एक सौ उनासी नंबर सवाल है कि शामिल निसाब इंटरव्यू में किसका इंटरव्यू लिया जा रहा है? तो चैप्टर का नाम ही है बेदी से इंटरव्यू, यानी कि बेदी से इंटरव्यू दिया जा रहा लिया जा रहा है। तो option number C will be the correct answer, Rajendra Singh Bedi. एक सौ अस्सी नंबर सवाल कि बेदी का इंतकाल कब हुआ? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ इक्यासी, बी में है उन्नीस सौ बयासी, सी में उन्नीस सौ तिरासी और डी में उन्नीस सौ चौरासी। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ चौरासी में बेदी का इंतकाल हो गया था। एक सौ इक्यासी नंबर सवाल कि चकबस्त की पैदाइश कब हुई? चकबस्त की पैदाइश हो गई थी अठारह सौ बयासी, तो इसका भी ऑप्शन नंबर डी होगा अठारह सौ बयासी। एक सौ बयासी नंबर सवाल है कि निसाब में शामिल नज़्म मनाजिर कुदरत या फिर मनाजिर फ़ितरत के शायर कौन है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है। आप लोग क्वेश्चन पेपर पिछले साल का उठा कर देख लीजिए, पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। निसाब में शामिल नज़्म मनाजिर कुदरत या फिर मनाजिर फ़ितरत के शायर कौन है? तो शायर का नाम पता है क्या है? याद रखिएगा, चकबस्त, यानी कि option number A is the correct answer. एक सौ तिरासी नंबर सवाल की चकबस्त का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन ए में है पंडित जगन्नाथ, बी में है पंडित ब्रजनारायण, सी में है पंडित रतननाथ और डी में है पंडित तिलूक चंद। और इसका सही जवाब एक सौ तिरासी का होगा option number B Pandit Braj Narayan. आगे बढ़ते हैं, एक सौ चौरासी नंबर सवाल का आंसर बताइए। चकबस्त की वफ़ात कब हुई, मौत कब हुई थी? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ चौबीस, बी में है उन्नीस सौ पच्चीस, सी में उन्नीस सौ छब्बीस और डी में उन्नीस सौ सत्ताईस। तो चकबस्त की वफ़ात हो गई थी उन्नीस सौ छब्बीस में। Option number C will be the correct answer. एक सौ पचासी नंबर सवाल है कि चकबस्त का इंतकाल कहाँ हुआ? ऑप्शन ए में है रायबरेली, बी में है लखनऊ, ठीक है, सी में है अलीगढ़ और डी में है फैज़ाबाद। तो चकबस्त का इंतकाल हो गया था कहाँ पर? रायबरेली में ही, यानी कि option number A will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं। एक सौ छियासी नंबर सवाल की जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ अट्ठारह में। ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। एक सौ सतासी नंबर सवाल है कि जगन्नाथ आज़ाद की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? ऑप्शन ए में है मनाजिर कुदरत, बी में है इंडिया गेट, सी में है बिजली का खंबा और डी में है खड़ा डिनर। तो जगन्नाथ आज़ाद की जो नज़्म हम लोगों के बुक में दिया गया है, हम लोग के जो सिलेबस में दिया गया है, उस नज़्म का नाम है India Gate. Option number B. India Gate के शायर कौन है? जगन्नाथ आज़ाद। एक सौ अट्ठासी नंबर सवाल है कि जगन्नाथ आज़ाद के वालिद का नाम क्या था, यानी कि पिताजी का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है ब्रज नारायण चकबस्त, बी में है रतन नाथ सरशार, सी में है तुलूक चंद महरूम और डी में है गोपीनाथ नारंग। इसका सही जवाब डायरेक्ट दिख रहा है ऑप्शन नंबर सी तुलूक चंद महरूम होगा। एक सौ नवासी, अब ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है क्योंकि दो सौ सौ से दो सौ करना है, सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करना है, तो सौ से लेकर दो सौ, एक सौ एक से आप यूँ कह सकते हैं। एक सौ एक से स्टार्ट किए थे ना, एक सौ एक से क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट किए थे, तो सौ करना है तो दो सौ हो जाएगा। तो दो सौ करने में और कितना क्वेश्चन बाकी है? एक सौ नवासी तो चल रहा है और ग्यारह क्वेश्चन है। इंडिया गेट कहाँ बाकी है आप लोगों को पता है ना? इंडिया गेट जो है, बताइए, बहुत आसान सवाल है, दिल्ली में है, लेकिन इतना भी आसान सवाल आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। सोचिए, इंडिया गेट कहाँ है? दिल्ली में। डायरेक्ट आंसर लगा दीजिएगा देखते के साथ ही। एक सौ नंबर नंबर सवाल और दस क्वेश्चन बचा हुआ है, उसके बाद से कंप्लीट आप लोगों का टेंथ क्लास की उर्दू का ऑब्जेक्टिव। एक सौ नब्बे नंबर सवाल क्या पूछा जा रहा है कि इंडिया गेट की तामीर किस हुक्मरान ने की, यानी कि इंडिया गेट को किसने बनवाया था? तो इंडिया गेट को बनवाए थे अंग्रेज़ों ने। Option number B will be the correct answer. एक सौ इक्यानवे नंबर सवाल है कि नज़्म इंडिया गेट के शायर कौन है? अभी मैं आप लोगों को बताई कि नज़्म जो कविता है इंडिया गेट, उस नज़्म के जो शायर हैं वो है Jagannath Azad. Option number C will be the correct answer. एक सौ बानवे नंबर सवाल कि जगन्नाथ आज़ाद का इंतकाल कब हुआ? 2001 ऑप्शन ए में है, बी में है 2002, सी में है 2003, डी में है 2004। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी 2004। एक सौ तिरानवे नंबर सवाल है कि निसाब में शामिल हम नौजवां हैं के शायर कौन हैं? हम लोग के बुक में जो नज़्म है हम नौजवां हैं, इस नज़्म इस नज़्म इस कविता के शायर कौन हैं? ऑप्शन देखिए, चार ऑप्शन दिखाई देगा, दिख रहा है। ऑप्शन ए में है परवेज़ शाहदी, बी में है जगन्नाथ आज़ाद, सी में है निदा फाजली और डी में है चकबस्त। और इसका जो सही जवाब होगा एक सौ तिरानवे का वो होगा option number A Parvez Shahidi will be the correct answer.
एक सौ चौरानवे नंबर सवाल है कि परवेज़ शाहदी की पैदाइश कब हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ दस, ऑप्शन नंबर डी। एक सौ पंचानवे नंबर सवाल, अब ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है और पाँच क्वेश्चन हैं, बताइए फटाफट। परवेज़ शाहदी के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है सैयद मोहम्मद हुसैन, बी में है सैयद मुबारक हुसैन, सी में है सैयद अहमद हुसैन और डी में है सैयद हुसैन अहमद। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा, जी हाँ, एक सौ पंचानवे का option number C Syed Ahmad Hussain, option number C will be the correct answer. एक सौ छियानवे नंबर सवाल है कि परवेज़ शाहदी का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है? ऑप्शन ए में है सैयद इब्रार हुसैन, बी में है सैयद इकराम हुसैन, सी में है सैयद परवेज़ हुसैन और डी में है सैयद जावेद हुसैन। यहाँ पर गलती से टाइप हो गया है, जावेद रहेगा। तो एक सौ छियानवे का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B Syed Ikram Hussain, option number B will be the correct answer. एक सौ संतानवे नंबर सवाल है कि परवेज़ शाहदी का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ अड़सठ में, ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। Next question on the screen है कि परवेज़ शाहदी की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? परवेज़ शाहदी की कौन सी कविता हम लोग के बुक में है? ऑप्शन ए में है इंडिया गेट, बी में है बिजली का खंबा, सी में है हम नौजवान हैं और डी में है मनाजिर कुदरत। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा, सही जवाब होगा, वो होगा ऑप्शन नंबर सी हम नौजवान हैं। परवेज़ शाहदी की जो नज़्म हम लोग के बुक में है उस नज़्म का नाम क्या है? हम नौजवान हैं। एक सौ निन्यानवे नंबर सवाल, अब मात्र एक क्वेश्चन बचा हुआ है, बताइए। पर एक सौ निन्यानवे नंबर सवाल है कि परवेज़ शाहदी की अहलिया यानी कि वाइफ का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है अजीज़ुन्निसा बेगम, बी में है फजीलतुन्निसा बेगम, सी में है इज़्ज़तुन्निसा बेगम और डी में है उमराव बेगम। तो परवेज़ शाहदी की वाइफ का नाम था फजीलतुन्निसा बेगम, यानी कि option number B is the correct answer. अब लास्ट क्वेश्चन बताइए, आज के इस वीडियो का या फिर टेंथ क्लास के उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का लास्ट ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। तसलीस हयात की इशाअत कब हुई, यानी कि तसलीस हयात ये किताब को कब प्रकाशित किया गया? ऑप्शन ए में है आज़ादी के बाद, बी में है आज़ादी, ऑप्शन ए में है आज़ादी के पहले। देखिए ऑप्शन ए में है आज़ादी से पहले, बी में है आज़ादी के बाद, सी में है आज़ादी के वक्त और डी में है कोई नहीं। तो तसलीस हयात की इशाअत यानी कि जब इसको प्रकाशित किया गया था तो कब प्रकाशित किया गया था? याद रखिएगा इसको प्रकाशित किया गया था कब, बताइए। ये लास्ट क्वेश्चन है, इतना आसानी से मैं नहीं बताने वाली हूँ, आप लोग सबसे पहले बताइए इसका सही आंसर क्या होगा।
चलिए अब बता देती हूँ, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, आज़ादी के बाद। तसलीस हयात के साथ, यानी कि इसको प्रकाशित किया गया था आज़ादी के बाद। Option number B will be the correct answer. और यहाँ पर आप लोगों का फाइनली जो है ना कंप्लीट होता है। हालांकि और भी क्वेश्चन है जो कि मैं टाइप करके रखी हुई हूँ, वो आप लोगों को आगे मैं कराऊंगी। अभी तीन सौ क्वेश्चन का आप लोगों का टारगेट था जो कि पूरा हुआ। आगे आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, बहुत जल्द V V I objective V V I subjective भी करवाया जाएगा। बस आप लोगों ने लाइव का टाइमिंग सही नहीं चुना था। आप लोगों का चार साढ़े चार हज़ार वोट गिरा था, चार टाइमिंग में दी थी और सबसे ज़्यादा वोट आया था आठ बजे पर, आठ ए एम यानी कि सुबह आठ बजे, लगभग नाइन्टी एट परसेंट वोट आठ बजे गिरे थे। ठीक है, फिर भी जब मैं आठ बजे लाइव ली थी तो बहुत सारे स्टूडेंट का कहना था कि ये टाइमिंग सही नहीं है, टाइम बदलिए, टाइम बदलिए। इसी तरह पिछले वाले जितने भी स्टूडेंट थे, पिछले सेशन के, पिछले साल के जितने भी स्टूडेंट थे, उनके साथ भी यही हुआ था। टेंथ वाले के साथ, ट्वेल्थ के साथ ये प्रॉब्लम नहीं होती है। उन ट्वेल्थ वाले एक टाइम फिक्स कर लेते हैं, उन एक टाइम सेलेक्ट कर लेते हैं और उस पर लाइव होते ही जाता है, होते ही जाता है। बस टेंथ क्लास वालों के साथ प्रॉब्लम होती है। पिछले साल भी टेंथ क्लास वाले जितने भी स्टूडेंट थे उनके साथ ये प्रॉब्लम हुई थी, वो एक टाइमिंग सेलेक्ट ही नहीं कर पाए थे। आठ बजे की थी तो उन लोगों के साथ प्रॉब्लम हो रहा था, तो फिर दो बजे किया गया, फिर शाम को पाँच बजे, इस तरह जो है ना टाइमिंग बदलते बदलते फिर टाइमिंग ख़राब हो जाती है। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि कोई भी आप एक टाइमिंग सेलेक्ट कर लें, कोई भी एक टाइमिंग को सिलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद से उस सिलेक्टेड टाइम को फिक्स कर लीजिए कि हाँ यही रहेगा और इसी समय हम लोगों को लाइव जुड़ जाना है, तब लाइव होगा। ठीक है ना। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि दोबारा लाइव हो तो आप लोग कम्युनिटी में या फिर वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हाँ लाइव होना चाहिए। और जब मैं कम्युनिटी पोस्ट करूँ, चार ऑप्शन दूँ, तो आप लोगों का एक जैसा वोट आना चाहिए किसी एक टाइमिंग पर। और जब टाइमिंग सेलेक्ट कर लिया जाए तो फिर आप लोगों को दोबारा नहीं कहना है कि ये टाइमिंग सही नहीं है। किसी भी हाल में, किसी भी परिस्थिति में लाइव में उस समय पर ज़रूर जुड़िएगा। ठीक है ना। टाइम एक आप लोग सेलेक्ट कर लीजिए तब होगा लाइव। तो आप लोग एक टाइम सेलेक्ट करते ही नहीं है, इसी वजह से लाइव नहीं हो पाता है आप लोगों का। चलिए बहुत बढ़िया। तो आज का इस आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। यहाँ पर आप लोग का फाइनली तीन सौ Objective क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। पहले दिन हम लोग हंड्रेड Objective क्वेश्चन किए थे, दूसरे दिन भी हंड्रेड, और आज तीसरा दिन था, लास्ट दिन। तो सिर्फ तीन दिनों के हम लोग तीन दिनों के अंदर हम लोग तीन सौ Objective क्वेश्चन कंप्लीट किए कर लिए, यानी कि पूरा ऑब्जेक्टिव ख़त्म। ठीक है ना। हालांकि अभी आगे भी आने वाले समय भी, अभी आप लोग का एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा समय है, तो आने वाले समय में अभी आप लोग को और भी ज़्यादा Objective क्वेश्चन कराऊंगी ताकि एक भी Objective क्वेश्चन छूटे ना। जो भी आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा ना, मैं आप लोगों को Objective क्वेश्चन करा रही हूँ उसी में से पूछेगा, ये मैं गारंटी ठोक कर बोल रही हूँ। जिस जो मैं Objective क्वेश्चन कराती हूँ वही आप लोग के एग्ज़ाम में पूछा जाता है, ये बहुत बड़ी बात है। तो आप लोग लाइव क्लास हो या फिर ना हो, जब भी वीडियो अपलोड हो रहा है या फिर कुछ भी हो रहा है, वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, उसमें ज़रूर जुड़ें। वीडियो जब भी अपलोड हो रहा है तुरंत देख डालें और सारे Objective और सारे सब्जेक्टिव पर कमांड बना लें, कमांड कर लें।
ये होती है बात, ये होता है जुनून पढ़ाई का। तो फाइनली आज कंप्लीट तो हो गया। अब देखिए कल से क्या होगा, जो भी मतलब मैं डिसाइड करूँगी आप लोगों को कम्युनिटी में पोस्ट करके बता दिया जाएगा। हालांकि सोमवार से तो ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट का ग्यारह बजे, देखिए उन लोगों का टाइमिंग सेलेक्ट हो चुका है ग्यारह बजे, अब हमेशा लाइव होगा। अब सोमवार से उन लोगों का हिंदी का क्लास ट्वेल्थ के हिंदी का लाइव हो रहा है ग्यारह बजे। तो आप लोगों का जो भी है जैसा भी डिसाइड होगा आप लोग को बता दिया जाएगा कम्युनिटी में पोस्ट करके, तो कम्युनिटी में देखते रहिएगा। बाकी सब कुछ तो ठीक ही है। तो अगर अभी तक आप लोग वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और अभी तक आज के इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो ये तो बहुत गलत बात है, अभी तक लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितने भी छोटे बड़े आप लोग के भाई बहन हैं चारों तरफ शेयर कर दे, ठीक है, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।